हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ITI TOMAR TECHNO में। दोस्तों, स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद की तरफ से ITI डिप्लोमा और ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए खुशखबरी निकल कर आ रही है, जिसका सभी को बेसब्री से इंतजार था। Sac Ahmedabad ने आपके एडमिट कार्ड और एग्जाम डेट को रिलीज कर दिया गया है। यदि हम बात करें इसके एडवर्टाइजमेंट नंबर की, तो यह जो आपके यहाँ पर रिक्वायरमेंट आया था यह आपका 2020 का 2020 का रिक्वायरमेंट है। तो जिन स्टूडेंट ने यहाँ पर फॉर्म को फिलअप किया था वो अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लें। सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ, यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट ने यहाँ पर आवेदन किया था, लेकिन जिस स्टूडेंट ने एग्जाम सिटी सिलेक्शन नहीं किया है उनका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होने वाला है। यहाँ पर कुछ ही दिनों पहले Sac Ahmedabad ने एग्जाम सिटी सिलेक्शन के लिए अपने पोर्टल पर एक लिंक को एक्टिवेट किया था। जिन स्टूडेंट ने एग्जाम सिटी सिलेक्शन किया है उन्हीं स्टूडेंट का यहाँ पर एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। जिन स्टूडेंट ने एग्जाम सिटी सिलेक्शन सिलेक्शन नहीं किया है उनका एडमिट कार्ड यहाँ पर डाउनलोड नहीं होने वाला है। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, मैं Sac Ahmedabad के ऑफिशियल वेबसाइट पर आपके यहाँ पर स्टूडेंट कॉर्नर देखने को मिल जाता है। जैसे ही आप स्टूडेंट कॉर्नर पर क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पर कैरियर वन देखने को मिलता है। यदि हम इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक कर देने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपका एडवर्टाइजमेंट वगैरह दिया गया है। यदि हम बात करें इसके एग्जाम डेट की, तो 21 जून 2023 को आपका एग्जाम डेट रखा गया है सभी स्टूडेंट का, ITI डिप्लोमा और ग्रेजुएट स्टूडेंट का। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि इसके एडमिट कार्ड को डाउनलोड कैसे करना है। यदि दोस्तों आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब यहाँ पर ज़रूर कर देना। वीडियो में अंत तक बने रहेगा, मैं आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कराऊंगा कि एडमिट कार्ड को कैसे और कहाँ से डाउनलोड आपको करना है। तो दोस्तों यह Sac Ahmedabad की तरफ से एक नोटिस को यहाँ पर अपलोड किया गया है। यहाँ पर आपका जो एग्ज़ाम डेट है वो भी दिया गया है और एग्ज़ाम शिफ्ट भी दिया गया है। फर्स्ट शिफ्ट में जो एग्ज़ाम होने वाला है वो आपका ग्रेजुएट स्टूडेंट का होने वाला है। सेकंड शिफ्ट में जो एग्ज़ाम होगा वो डिप्लोमा स्टूडेंट का होगा। थर्ड शिफ्ट में यदि एग्ज़ाम की बात करें तो टेक्नीशियन बी और ड्राफ्टमैन बी ITI स्टूडेंट का एग्ज़ाम थर्ड शिफ्ट में यहाँ पर रखा गया है। दोस्तों आइए देखते हैं कि एडमिट कार्ड को कहाँ से डाउनलोड करना है और कैसे करना है। तो दोस्तों एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपसे यहाँ पर आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास यहाँ पर यूज़र आईडी होना चाहिए या रजिस्ट्रेशन नंबर, और सेकंड कंडीशन में आपको अपने यहाँ पर पासवर्ड को फिलअप करना है। पासवर्ड का फॉर्मेट इन्होंने यहाँ पर दिया गया है जो कि आपका डेट ऑफ बर्थ आएगा। आपको यहाँ पर ऐसे फिलअप करना है। यदि किसी स्टूडेंट का डेट ऑफ बर्थ बीस जीरो जीरो सिक्स टू थाउजेंड है तो आपको इस इस कंडीशन में यहाँ पर अपने पासवर्ड को फिलअप करना है। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि यहाँ पर एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे होगा।
तो दोस्तों यूज़र आईडी और पासवर्ड को फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर यहाँ पर जो कैप्चर कोड है उसको भी फिलअप करना है एंड कैप्चर कोड फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर लॉगिन करते हो तो लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो आपके मेल या मोबाइल नंबर पर एक एक आपको यहाँ पर ओटीपी आने वाला है, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिलअप करना है। जनरेट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पर फिर एक बार यहाँ पर कैप्चर कोड मांगा जाएगा, उसको आपको यहाँ पर यहाँ पर फिलअप करना है। कैप्चर कोड फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक कर देने के बाद आपके पास यहाँ पर ओटीपी आएगा। ओटीपी को आपको आपको यहाँ पर एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर वैलिड ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर वैलिड ओटीपी पर क्लिक करते हो तो आपका ओटीपी आपके यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाता है। उसके बाद आपका कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होता है, इस प्रकार से ओपन होता है। उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है एडमिट कार्ड का यहाँ पर शो हो जाता है। उसके बाद आपको यहाँ यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपका जो एग्ज़ाम डेट है वो आपको यहाँ पर दिखाई देता है और आपका जो एग्ज़ाम सेंटर है वह भी यहाँ पर शो हो जाता है। तो दोस्तों एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है एडमिट कार्ड। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पर डाउनलोडिंग के लिए मांगा जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर देते हो तो आपका जो एडमिट कार्ड है वह डाउनलोड हो जाता है। यदि दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching and bye bye.